नमस्कार कैपिटल टीवी उत्रप्रदेश देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूँ बाबिता गौरकपुर के सांसद और अभीनेता रवे किशन शुकला के बड़े भाई रमेश किशन शुकला का इलाज के दौरान नीधन हो गया जिसके बाद से उनके परिवार पर दुख का पहार तूट पड़ा है वहीं इस घटना की जानकारी जैसे ही लोगों को हुई तो अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए लोगों का ताता लगया वहीं कई बड़े नेताओं ने सोशल मीडिया पर शोग समेदना भी व्यक्ति है गौरकपुर के सांसद अभी नेता रवी किशन के लिए बुदवार काफी भारी रहा क्योंकि बुदवार के ही दिन ही गुरवी किशन के बड़े भाई ने अस्पताल में आखरी सांसे ली उनके बड़े भाई का इलाज काफी समय से एम्स में चल रहा था आपको बता दे कि उनके बड़े भाई रमेश किशन शुकला काफी समय से कैंसर से पीडित थे इसे के साथ ही उन्हें कई गंभीर बिमारिया भी थी कुछ समय से वो बीपी, किटनी और कैंसर जैसी भायंकर बिमारियों से ग्रसिच चल रहे थे जिसका इलाज एम्स में चल रहा था लेकिन बुदवार की दोपहर को उन्होंने आखरी सांसे ली और अस्पताल के बैट पर दम तोड़ दिया देर शाम रमेश किशन के शव को लेकर रवी किशन और उनका परिवार वानारसी पहुँचा चोक थाने के पास कुछ देर शव रुका इस दोरान बीजेपी नेता समयत कई कारे करता भी मौजूद रहे कुजदेर रुकने के बार शव को मनिक करने का घाट पर अंतिम संसकार के लिए ले जाया क्या जिसके बाद उन्हें मुखागनी दी गई उनको मुखागनी रवी किशन के बड़े भाई राम किशन शुकला ने दी इस अंतिम व्यात्रा में लोगों की भारी भीड़ भी देखने को मिले सांसद रवी किशन के बड़े भाई के निदन की जानकारी होने पर यूपी के मुख्य मंत्री योगिया अधितनात और उत्राखन के सियम पुशकर सिंग धामी सहित कई राजनेताओं ने सोशल मीडिया पर शोक समवेदना प्रगट की रमेश किशन शुकला तीन भाईयों में दूसरे नमबर पे थे कुछ समय से वो बीपी केड़नी और कैंसर जैसी भायंकर बिमारे से ग्रसित थे उनका इलाज एमस में चल रहा था लेकिन काफी प्रयास के बाद भी उनको बचाया नहीं जा सका वहीं भाई को ना बचा पाने का रविकेशन को काफी धुग भी है मीडिया से रूबर होते हुँ उन्होंने बताया कि पिता जी के जाने के बाद भाई का चले जाना उनके लिए अपूर्ण या शती है उन्होंने कहा कि आज उनके ना होने पर हम दुख संभाल नहीं पा रहे है मेरे लगातार प्रयास के बाद भी हम उनको बचा नहीं पाए आप देखते रहे कैपिटल डी उत्रप्रदेश नमस्कार